Hello friends, welcome to your own channel Sabka channel. मैं हूं यशिता। कैसे हैं आप सब लोग? आज जो मैंने टॉपिक चूज किया है वो है fluid dynamics या हाइड्रोलिक सब्जेक्ट से रिलेटेड टॉपिक है। इसके बाद मैं आपको RS Khurmi के क्वेश्चंस भी बताऊंगी कि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे कहां से पूछे गए हैं। तो चलिए देखते हैं। fluid dynamics, जैसे कि नाम से ही आपको पता चला है डायनेमिक्स, यानी जो हमारा फ्लूइड होगा वो मूवेबल टाइप का होगा। तो देखिए fluid dynamics सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कोई भी लिक्विड है यदि वो फ्लो हो रहा है तो उसमें मेनली 6 टाइप्स के फोर्स आपके वर्क करते हैं। वो कौन कौन से फोर्स हैं वो आपको पता होना चाहिए। देखिए Gravitaltional force, pressure force, viscous, inertia, और इनर्शिया का अदर नेम टर्बुलेंट फोर्स होता है, surface tension force and elastic force. दोस्तों मैं बता दूं कि अगर जो हमारा लिक्विड है वो फ्लो नहीं कर रहा है, वो स्थिर अवस्था में है यानी वो रुका हुआ है, तो आपका जो inertia force की वैल्यू होती है वो ज़ीरो होती है। जबकि अगर इन सारे फोर्सों में हम बात करें तो जो surface tension force होता है और इलास्टिक फोर्स होता है उसकी वैल्यू सबसे कम होती है। उसके बाद वही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है नोट्स में, आप पढ़ सकते हो। देखिए स्थिर अवस्था में Viscous force और inertia force का मान ज़ीरो होता है, जबकि सरफेस टेंशन और इलास्टिक फोर्स का मान अन्य फोर्स की तुलना में कम होता है। इन फोर्स की स्टडी के लिए निम्न 3 इक्वेशन होती है। तो इस पैरा से अगर आपका क्वेश्चन पूछ सकता है तो ये बन सकता है कि स्थिर अवस्था में inertia force की वैल्यू क्या होती है, then its answer is 0। इसके बाद यदि हमें इन फोर्स की स्टडी करने के लिए मेनली हम अपने 3 टाइप की इक्वेशन को रीड करते हैं। तो देखिए Reynold equation क्या होती है। Reynold equation, पहली बात तो क्वेश्चन यहीं से बन जाता है कि Reynold equation किस फ्लो को स्टडी करने के लिए यूज की जाती है। तो ये टर्बुलेंट फ्लो की स्टडी करने के लिए यूज की जाती है। टर्बुलेंट फ्लो मैं आपको पीछे बता चुकी हूँ कि जिनके फ्लूइड पार्टिकल आपस में मिंगल हो जाते हैं उसी तरह के फ्लूइड को हम लोग टर्बुलेंट फ्लो कहते हैं। जैसे कि नालियों में बह रहा पानी भी एक टर्बुलेंट फ्लो का एग्जाम्पल है। तो इसकी इक्वेशन देखिए क्या होता है, Gravitaltional force, pressure force, viscous force तथा टर्बुलेंट फोर्स। ये आपकी Reynold equation हो गई। उसके बाद Nevier equation होती है। आप ये सीरीज से याद करिए और एक एक टर्म आप इसका मिस करते जाइए, आपको इक्वेशन मिलती जाएंगी। देखिए यदि Reynold equation से आप टर्बुलेंट फोर्स मिस कर देते हैं तो आपकी इक्वेशन नेवियर की बन जाएगी gravitational pressure plus viscous force. Question आपका ये बनता है कि Nevier equation क्या होती है। आपको 3-4 ऑप्शन देगा, इसी तरीके से आपको पता होना चाहिए कि ये किसका सम होता है। और Nevier equation आपका पूछ लेगा कि किस फ्लो की स्टडी करने के लिए यूज किया जाता है, तो ये विस्कस फ्लो के लिए। इसी तरीके से Euler equation जो हमारी होती है, इससे एक टर्म आप Nevier equation से गायब करिए तो आपकी Euler equation आपको मिल जाती है। देखिए Gravitaltional force plus viscous force, Euler equation का यूज नॉन विस्कस फ्लो की स्टडी में किया जाता है, लेकिन मोस्टली जो Euler equation से क्वेश्चंस बनता है वो होता है कि ये किस प्रिंसिपल पर फॉलो करता है, किस प्रिंसिपल को फॉलो करता है। तो Euler equation आपका कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम को फॉलो करता है। देखिए एक इसका पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि Euler equation जो हमारी ये है, dp upon rho plus g dz plus v dv। अगर हम इसका डिफरेंशियल करते हैं, डिफरेंशियल फॉर्म है, तो उसके बाद आपको एक बर्नौली इक्वेशन मिलती है। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछता है एग्जामिनर कि Euler equation का यदि हम डिफरेंशियल फॉर्म करेंगे तो आपको कौन सी इक्वेशन मिलती है, तो आपको बर्नौली इक्वेशन मिलती है। ज़्यादातर आपके क्वेश्चन Euler equation से ही बनते हैं, इससे कई क्वेश्चन जिस तरीके के बनते हैं वो मैंने आपको बता दिए। चलिए आगे देखते हैं। देखिए ये मैंने इसका डिफ्रेंशिएशन करा के भी दिखाया है। देखिए आपकी बर्नौली इक्वेशन आपको प्राप्त हो गई है, P upon rho g plus Z plus V square upon 2g, यही आपकी बर्नौली इक्वेशन होती है। और ये देखिए वो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि Euler equation का डिफरेंशियल फॉर्म का इंटीग्रेशन करने पर बर्नौली इक्वेशन प्राप्त होती है, और वो किस तरीके से प्राप्त होती है वो डेरिवेशन मैंने आपको यहाँ पे करके दिखा दिया है। उसके बाद हम बात करेंगे आज कुछ डायमेंशन लेस नंबर। दोस्तों इसके बाद जितने भी मैं आपको नंबर पढ़ाऊंगी वो सारे डायमेंशन लेस नंबर हैं, यानी इनकी कोई भी डायमेंशन नहीं होती। तो सबसे पहले क्वेश्चन यही बन जाता है, आपको दो तीन आपके नंबर देंगे, उसमें से एक नंबर इन सब में भी होगा, आपसे पूछेगा कि ऐसा कौन सा नंबर है जिसकी कोई यूनिट नहीं है। तो आपको इन नंबरों का नॉलेज होना चाहिए, तभी आप टिक कर पाओगे। तो देखिए फर्स्ट नंबर है जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है आपका रेनॉल्ड नंबर। तो आपको मेन इसका ये याद करना है कि ये किसका रेशियो होता है, आपको डायरेक्ट ये लिख के आता है और आपको टिक करना होता है। तो मैं बता दूं जो रेनॉल्ड नंबर है it is the ratio of inertia force to viscous force. Reynold number है वो inertia force और Viscous force का रेशियो होता है। ये आपको एग्जैक्ट डिट्टो याद होना चाहिए, अदरवाइज आप टिक नहीं कर पाओगे। तो देखिए रेनॉल्ड नंबर का जो मेन फॉर्मूला होता है वो देखिए वो VD upon mu होता है। इससे आपके न्यूमेरिकल्स भी काफ़ी बन जाते हैं, आपको डेंसिटी दे देगा, डायनेमिक विस्कोसिटी दे देगा, डाया दे देगा। आपसे शायद इनमें किसी की एक ही वैल्यू आपसे पूछ सकता है। तो ये आपका रेनॉल्ड नंबर हो गया। आपको मेन ये लाइन याद रखनी है कि रेनॉल्ड नंबर किस चीज़ का रेशियो होता है, तो ये inertia force to the viscous force का रेशियो होता है। या फिर आपसे क्वेश्चन अदर टाइप में ये पूछ सकता है कि रेनॉल्ड नंबर जो है वो आपका किस फोर्स पे बेस्ड है, तो आपको inertia force, viscous force, gravitational force, pressure force, इस तरीके से दो दो के फोर्स के पेयर बना के देगा और आपको टिक करना होगा inertia force and viscous force. उसके बाद दोस्तों जो रेनॉल्ड नंबर की जो मेन बात है कि रेनॉल्ड नंबर को कंसीडर कैसे करते हैं, तो रेनॉल्ड नंबर अगर 2000 से लेस है, रेनॉल्ड नंबर 2000 के करस्पॉन्डिंग प्राप्त वेलोसिटी को हम लोअर क्रिटिकल वेलोसिटी कहते हैं, जबकि अगर ये 4000 के ऊपर है रेनॉल्ड नंबर तो ये आपकी अपर क्रिटिकल वेलोसिटी होती है। एक रेनॉल्ड नंबर में ये भी होता है कि अगर रेनॉल्ड नंबर 2000 से कम है तो वो आपका लेमिनार फ्लो होता है। 2000 से 4000 के बीच में यदि रेनॉल्ड नंबर है तो वो ट्रांजिशन फ्लो होता है, जबकि 4000 से यदि ज़्यादा होता है तो वो टर्बुलेंट फ्लो होता है। ये मैंने लिखा नहीं है, इस वजह से मैं आपको मुंह से बता रही हूँ, तो आप ये पॉइंट याद रखिएगा। किसी किसी बुक में 2000 को कंसीडर ना करके बल्कि 2800 से लिया जाता है, तो आप उस हिसाब से अपनी रेंज बना लीजिएगा। उसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर है फ्रॉड नंबर।
फ्रॉड नंबर क्या होता है? तो देखिए ये inertia force और Gravitaltional force का रेशियो होता है। ये देखिए Froude number is the ratio of inertia force to the gravitational force. इसके बाद हम बात करते हैं Weber number, it is the ratio of inertia force to the surface tension force. Her number पे आपको inertia force ऊपर मिल रहा है और नीचे की वैल्यू चेंज होती जा रही है। देखिए ये भी फोर्स, ये भी फोर्स, इस वजह से ये एक डायमेंशनलेस नंबर है क्योंकि फोर्स की यूनिट नीचे वाले फोर्स की यूनिट से कैंसिल हो जाती है। उसके बाद जो आपसे नंबर पूछा जाता है वो नंबर आपका है आइलर नंबर। आइलर नंबर आपका होता है it is the ratio of inertia force to viscous force, sorry pressure force. तो आइलर नंबर आपका होता है inertia force और Pressure force. आपका जो मेन आपसे पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है कि Euler equation conservation of momentum पर डिपेंड करता है। ये आपको लर्न करना पड़ेगा कि ये कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम पर डिपेंड करता है। आपको देगा कि conservation of energy, conservation of mass, conservation of momentum, इस तरीके से। तो आपको पता होना चाहिए कि Euler equation आपका कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम पर डिपेंड करता है। उसके बाद जो अगर न्यूटन नंबर होता है हमारा, वो आइलर नंबर का रेसिप्रोकल होता है। अगर हम न्यूटन नंबर की बात करें तो न्यूटन नंबर का हम जस्ट अपोजिट डिफाइन करेंगे कि न्यूटन नंबर हमारा रेशियो होता है Pressure force और inertia force का, यानी न्यूटन नंबर में Pressure force ऊपर हो जाएगा और inertia force नीचे। उसके बाद मैक नंबर, मैक नंबर का एक अदर नेम है, उसको बोलते हैं हम लोग Cauchy number. It is the ratio of inertia force to elastic force. जो मैक नंबर है वो inertia force और इलास्टिक फोर्स का रेशियो है। बाकी जो आपके टाइप्स ऑफ फोर्स मैंने बताया, inertia, viscous, gravity force, surface tension force, ये आपसे नहीं पूछा जाता है। ये सिर्फ आपको मेन आपको नेम पता होने चाहिए कि मेनली 6 टाइप्स के होते हैं। तो अब हम देखते हैं कि इससे आपके क्वेश्चन कैसे बनते हैं। तो अगर आपके पास RS Khurmi book है तो आप बुक खोलिए और उसमें 182 पेज नंबर है, हाइड्रोलिक वाला चैप्टर खोलिए और उसमें जो 182 पेज नंबर है आपके पूरे क्वेश्चन इससे रिलेटेड दिए हुए हैं। देखिए the ratio of inertia force to the viscous force, तो क्या कौन सा नंबर बोलते हैं, तो रेनॉल्ड नंबर। उसी तरीके से the Reynold number of a ship is fill in the blanks to its velocity and length, कैसे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मैंने अभी आपको बताया R is equal to rho V D upon nu. तो अगर आप उस फॉर्मूले को थोड़ा सा ओपन करके देखेंगे तो ये आपकी वेलोसिटी कहीं ना कहीं से मिल जाएगी, इस वजह से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। उसके बाद है the ratio of inertia force to the gravity force is called Froude number. अगर आपको पता है कि फ्रॉड नंबर किस किस का रेशियो है तभी आप ये क्वेश्चन कर पाएंगे, तो आपको वो लर्न करना पड़ेगा। तो ये है, हाँ ये होता है फ्रॉड नंबर आपका inertia force और ग्रेविटी फोर्स का ही रेशियो होता है, तो ये एग्री। फिर the ratio of inertia force to the fill in the blanks is called Euler number. तो अगर आपको नहीं पता है आइलर नंबर किस किस का रेशियो है तो भी ये क्वेश्चन आपके सॉल्व नहीं होंगे। तो देखिए रेशियो ऑफ inertia force और Pressure force का जो रेशियो होता है वही आपका आइलर नंबर है, तो Pressure force टिक किया हुआ है। फिर the ratio of inertia force to the elastic force Froude number. इसी तरीके से दोस्तों आपके 384 से 395 तक जितने क्वेश्चंस दिए हुए हैं ऑलमोस्ट 11 क्वेश्चंस हैं, ये आपके बड़े इजीली वे में सॉल्व हो जाएंगे। इसी तरीके के आपके जो न्यूमेरिकल्स आते हैं वो भी आप इजीली वे में रेनॉल्ड नंबर के फॉर्मूले में पुट करके उन्हें आराम से सॉल्व कर सकते हैं। और याद रखिए कि ये जितने भी नंबर मैंने आपको बताए इनकी कोई भी डायमेंशन नहीं होती। कभी कभी आपको दे देगा Reynold number is a dimension number, dimensionless number, या इसकी यूनिट ये होती है, ये होती है। तो आपको याद रखना है कि इनकी कोई भी यूनिट नहीं होती है, ये एक डायमेंशन लेस नंबर है। जिस तरीके से मैंने आपको कुछ ये नंबर बताए हैं, इसी तरीके से ये Hydraulics के नंबर हैं। इसी तरीके से आपके थर्मल में भी कुछ नंबर पूछे जाते हैं, जैसे नुसेल्ट नंबर, इसी तरीके से। तो जो थर्मल में आपके नंबर हैं उसके लिए मैं आपका एक अलग से वीडियो अपलोड कर दूंगी। फिलहाल आप अभी ये Hydraulics के जितने इंपॉर्टेंट नंबर थे वो मैंने आपको क्लियर कर दिए हैं इस वीडियो में। तो आप प्रैक्टिस कीजिए इसकी और अपने आपको इस तरीके से ऑलमोस्ट 10 से 12 क्वेश्चंस या 15 क्वेश्चंस आपको तैयार हो गए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। Thank you so much.